हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और चलिए शुरू करते हैं Sai Swami metals and alloys IPO पे। सो याद रखिएगा, देखिए इस वीडियो में हम दोनों एसएमई सेगमेंट के ipo को कवर करने वाले हैं जो ऑलरेडी अभी ओपन है। आज सेकंड डे था और सेकंड डे तक कितना Subscription आया ये समझते हैं। सो दोस्तों, अभी एक दिन और बचा हुआ है इस एसएमई इशू में पैसा लगाने का। कौन सा वो डेट है? कल का दिन है, थर्ड मई का। दस रुपये की इसकी फेस वैल्यू है, सिक्सटी रुपीज़ का यहाँ पर प्राइस बैंड है, टू थाउजेंड शेयर्स का लॉट साइज़ है, कुल मिलाकर फिफ्टीन करोड़ का ये दोस्तों ipo है, पूरा का पूरा फ्रेश इशू है। और लिस्टिंग कहाँ पर होगी? ओनली ऑन बीएसई। सबसे पहले तो आपको थोड़ा सा एसएमई को लेकर आपको बता देता हूँ इन्फॉर्मेशन, जिनको नहीं पता है, जो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं। देखिए, कोई भी एसएमई सेगमेंट का इशू होगा तो वो सिर्फ एक एक्सचेंज पे लिस्ट हो सकता है। जैसे कि ये सेगमेंट कहाँ पे लिस्ट, ये वाला इशू कहाँ पे लिस्ट होगा? ओनली ऑन बीएसई। बहुत सारे इशू होते हैं जो सिर्फ कहाँ पर लिस्ट होते हैं? एनएसई। तो एनएसई और बीएसई इन दोनों में से सिर्फ एक ही एक्सचेंज पे वो इशू लिस्ट हो सकता है। दूसरी बात, कोई भी एसएमई ipo तो दोस्तों इसमें आप लॉट साइज देखेंगे तो बड़े लॉट साइज होते हैं। जैसे इसमें दो हज़ार शेयर्स का है, तो इसका मतलब क्या है, अगर मेरे को ipo आ जाता है तो मेरे को दो हज़ार शेयर मिलेंगे, बिल्कुल सही। क्या मैं चाहूँ तो हज़ार शेयर पहले बेच दूँ, बाद में हज़ार शेयर बेचूँ तो चलेगा? बिल्कुल भी नहीं। देखिए एसएमई के अंदर आपको हमेशा पूरा लॉट का लॉट बेचना पड़ता है। आगे जाके वो लॉट ब्रेक भी होता है, लेकिन हमको जब भी बेचना है तो पूरा लॉट का लॉट बेचना है, अदरवाइज आपके शेयर्स एग्जीक्यूट नहीं होंगे, सेल नहीं होंगे, बाय नहीं होंगे अगर आपको करना है तो। पूरा का पूरा क्या करना पड़ेगा आपको? लॉट बेचना पड़ेगा, नहीं दो हज़ार का शेयर्स, दो हज़ार शेयर्स का दो हज़ार शेयर्स आपको पूरा पूरा बेचना पड़ेगा। होपफुली आपको ये समझ में आ चुका होगा। अब दोस्तों इस इशू के अंदर कुल मिला के रिटेल में और आप मिनिमम मैक्सिमम एक लॉट लगा सकते हैं, और एक लॉट कितने रुपए का आएगा? एक लाख बीस हज़ार का। रीट एच एन आई फिर अगर आपको लगाना है, अगर दो लॉट्स के लिए अप्लाई करना है तो फिर आप एच एन आई कैटेगरी में चल जाएंगे, दो लाख चालीस हज़ार रुपये वहाँ पर आपको पे करने पड़ेंगे। अब समझते हैं दोस्तों इसके दिन इसमें कितना पैसा आया था फर्स्ट डे के अंदर। तो फर्स्ट डे दोस्तों H N I category thirteen point nine eight time subscribe हुई, retail category thirty one point seven nine time subscribe हुई, और टोटल मिलाकर twenty two point nine zero time ये इशू सब्सक्राइब हुआ। यानी आप खुद समझ सकते हैं कि पहले दिन दोस्तों बाईस गुना को इशू भर गया है। क्यों भरा है? याद रखिएगा इशू का साइज़ कितना छोटा है। ये बारह पंद्रह करोड़ के अगर इशू रहते हैं तो इतनी तेज़ी से भरते हुए नजर आते हैं, क्योंकि इनके अंदर डिमांड काफ़ी होती है, बट प्राइस, सॉरी जो इशू का साइज़ है वो काफ़ी छोटा है। इसीलिए दोस्तों Subscription आता है वो कितना आता है? शानदार आता है। अब कितना दूसरे दिन Subscription निकल कर आया ये हम समझते हैं। तो एच एन आई कैटेगरी दोस्तों sixty six point seven seven time अभी तक सब्सक्राइब हो चुकी है। आप देख सकते हैं एच एन आई कैटेगरी को eleven lakh eighty six thousand share offer किए गए और अभी तक seven crore ninety one lakh eighty six thousand shares के लिए एप्लीकेशन आ गई है, क्लोज टू फोर सेवेंटी फाइव करोड़। जी हाँ, चार सौ पचहत्तर करोड़ रुपए जो है वो बेसिकली लगा दिए गए हैं किनके द्वारा? एच एन आई के द्वारा। इस तरीके का पैसा जो है वो बेसिकली निकल कर आ रहा है अभी तक इस इशू में दूसरे दिन। अभी तो एक दिन और बचा हुआ है और आपको बता दूं एच एन आई बिल्कुल फुल फोर्स में इस इशू में पैसा लगा रहे हैं। इसके बाद दोस्तों रिटेल कैटेगरी आती है। रिटेल कैटेगरी 174.66 टाइम। जी हाँ, रिटेल में इतना पैसा आने का मतलब क्या है कि हर 174.66 में से एक व्यक्ति को अलॉटमेंट मिलेगा। तो जो एस एम इशू होते हैं वो प्रॉपर लॉटरी है। अगर अच्छा इशू तो वो प्रॉपर लॉटरी है, बिकॉज वहाँ पर जो इशू होते हैं वो कितने ज़्यादा सब्सक्राइब होते हैं ये बिल्कुल कोई सोच नहीं सकता। तो यहाँ पर 174.66 टाइम्स अभी तक सब्सक्राइब हो चुका है। कुल मिलाकर 11 लाख 86,000 शेयर्स इनको भी ऑफर किए गए, लेकिन 20 करोड़ 71 लाख शेयर्स के लिए एप्लीकेशन आ गई। क्लोज टू 1200 करोड़ रुपए जो है वो अभी तक रिटेल ने लगा दिया है। टोटल मिलाकर दोस्तों जो इशू है वो 121 गुना अभी तक भर चुका है और हम ये कह सकते हैं 1720 करोड़ रुपए इसमें आ चुके हैं। अगर क्वेश्चन होगा लगाना चाहिए कि नहीं लगाना चाहिए, देखिए क्योंकि एक एस एम इशू है तो सबसे पहले तो आपको मैं यही कहूँगा खुद अपनी ड्यू डिलीजेंस करें, खुद कंपनी को पढ़े, बिकॉज ये बात ध्यान रखिए इसके अंदर मुनाफा होता है तो अपने आप में बहुत शानदार होता है, लेकिन नुकसान होगा तो याद रखिएगा वो भी शानदार होगा, मतलब बड़ा होगा। और इसीलिए थोड़ा सा आपको ये कहूँगा कि एस एम ई के अंदर कॉशियस होना बहुत इंपॉर्टेंट है। एस एम ई में सोच समझ के पैसा लगाना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये कहूँगा सबसे पहले तो खुद आप कंपनी को पढ़े, फिर आप सोचिए। बट हाँ, अगर आप मुझसे पूछेंगे क्या मैं अप्लाई कर रहा हूँ तो डेफिनेटली देखिए इशू बढ़िया है, अप्लाई कर सकता हूँ, ये कंपनी बड़ा दिख रही है। स्पेसिफिकली देखिए मैं एसएमई को कोई भी लॉन्ग टर्म के लिए नहीं देखता हूँ। अगर एसएमई में पैसा लगाना है तो सिर्फ लिस्टिंग गेन के लिए लगाना है, अगर आ जाता है, वैसे तो देखिए अलॉटमेंट आना ही बहुत मुश्किल है, बट ज़रूर देखिए अपना लक तो ट्राई करना ही है। तो अगर आप लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। और उसको भी करना क्या है, सिर्फ दोस्तों ये शेयर आने के बाद प्री ओपन में बेच देने का, ज़्यादा सोचने का नहीं है, बिकॉज देखिए एसएमई के अंदर हमको फंसना नहीं है, स्पेसिफिकली आपको मैं ये कहता हूँ। इसलिए जैसे मैंने कहा अगर आप लगा रहे हैं तो एक बार सोच समझ के पढ़े कंपनी को, फिर पैसा लगाएं। अगर बात करता हूँ ग्रे मार्केट की तो देखिए ग्रे मार्केट ऑलमोस्ट 78.33% के आसपास करंटली चल रही है। ये दिखाता क्या है कि देखिए अपने आप में दमदार इसको रिस्पॉन्स इसीलिए मिल रहा है। दूसरी बात एसएमई ये बीएसई पे लिस्ट होगा, इसलिए देखिए लिस्टिंग गेन आपको 90% से ज़्यादा नहीं मिल सकता है, इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। अब दूसरे S M I P पे आ जाते हैं जिसका नाम है Amkay Products. जी हाँ, ये भी दोस्तों तीस अप्रैल को ओपन हुआ था, आज इसका भी सेकंड डे कंप्लीट हो चुका है। अब एक दिन और बचा है जो है तीन मई का, यानी कल का। दस रुपये की इसकी फेस वैल्यू है, फिफ्टी टू से फिफ्टी फाइव रुपीज़ का प्राइस बैंड है, टू थाउजेंड शेयर्स का लॉट साइज है। कुल मिलाकर दोस्तों twelve point six one crore का ये ipo है, जिसमें से पूरा का पूरा फ्रेश इशू है और लिस्टिंग कवर होगी ओनली ऑन बीएसई, यानी ये भी सिर्फ बीएसई पे आपको लिस्ट होता हुआ नजर आएगा। इसमें दोस्तों जो एक लॉट है वो करीबन एक लाख दस हज़ार रुपये का आता है, यानी आपको one lakh ten thousand rupees pay करने पड़ेंगे फॉर अ सिंगल लॉट। इस बात का आपको ध्यान रखना है। बात करता हूँ अब इसके Subscription के बारे में। तो इसमें दोस्तों फर्स्ट डे क्यूआईबी ने कुल मिलाकर 0.06 टाइम पैसा लगाया था, एच एन आई ने 37.60 टाइम पैसा लगाया था और रिटेल ने कुल मिलाकर 54.14 टाइम पैसा लगाया था। तो टोटल मिलाकर हम ये कह सकते हैं कि फर्स्ट डे के अंदर इशू जो है वो बहुत शानदार सब्सक्राइब हुआ था। अब हाँ, ये क्वेश्चन भी आपका हुआ कि उस इशू में तो क्यूआईबी थे ही नहीं, इसमें क्यों है? तो देखिए किसी एस एम ए में क्यूआईबी होते हैं, किसी में नहीं होते हैं। इस इशू के अंदर क्यूआईबी कैटेगरी भी रखी गई है। अब समझते हैं दोस्तों कितना पैसा दूसरे दिन निकल कर आया है। सो क्यूआईबी कैटेगरी दोस्तों अभी तक कुल मिलाकर एक गुना भी इस इशू को पूरा नहीं भरा है। वैसे आपको बता देता हूँ एसएमई के अंदर क्यूआईबी ज़्यादा पैसा नहीं लगाते। मतलब अगर आप खुद नोटिस करेंगे होता क्या है हम हमेशा मेन बोर्ड इशू में कि क्यूआईबी कैटेगरी सबसे आगे रहती है, सबसे ज़्यादा पैसा जो आता है वो क्यूआईबी की तरफ से आता है। लेकिन एसएमई में ऐसा नहीं है, क्यूआईबी कभी कभार तो आखिरी में भी रह जाती है, मतलब लास्ट नंबर पर रहती है। बहुत बार ऐसा हुआ है। क्यों? क्यूआईबी ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं रहती है एसएमई सेगमेंट के अंदर और सबसे ज़्यादा पैसा जो है वो रिटेल और एचएनआई दोनों की तरफ से आता है। अब क्यूआईबी ने कुल मिलाकर अभी तक पॉइंट सेवन नाइन टाइम पैसा लगाया, इसका मतलब क्या है, कुल मिलाकर मात्र दो करोड़ रुपए भी अभी तक क्यूआईबी की तरफ से सारे नहीं आए हैं, राइट।
आखिरी दिन पैसा आ जाएगा इस प्रकार की एक्सपेक्टेशन से, कितना आएगा देखने वाली बात है, हो सकता है कि सौ गुना तक सब्सक्राइब हो जाए। इसके बाद दोस्तों जो कैटेगरी आती है वो है एच की, और अब आप देखेंगे 216 गुना, जी हाँ 216 times H N I category subscribe कर चुकी है। कुल मिलाकर three lakh twenty six thousand share offer किए गए थे और सेवन करोड़ फाइव लाख शेयर्स के लिए एप्लीकेशन आई। कुल मिलाकर three eighty eight point one seven crore rupees जो है वो अभी तक एच एन आई की तरफ से आए हैं। ये दिखाता क्या ये दिखाता यही है कि रिस्पॉन्स कितना तगड़ा है। रीज़न क्या है रिस्पॉन्स का इतना दिखने का भी, क्योंकि इशू का साइज़ काफ़ी छोटा है, वो भी एक सबसे बड़ी चीज़ मैटर करती है, बट नो डाउट पैसा आ रहा है, इसको कोई डिनाई नहीं कर सकता है। इसके बाद दोस्तों जो कैटेगरी आती है वो है रिटेल कैटेगरी, जो करीबन 332 टाइम सब्सक्राइब हुई है। Seven lakh sixty two thousand share offer किए गए थे and twenty five crore thirty three lakh shares के लिए एप्लीकेशन ऑलरेडी रिसीव हो चुकी है फ्रॉम रिटेल कैटेगरी। आप समझ सकते हैं one thousand three hundred ninety three crore rupees जो है वो रिटेल कैटेगरी ने इस इशू में पैसा लगाया है। टोटल मिलाकर दोस्तों 213 गुना ये जो इशू है वो अभी तक भर चुका है 213 टाइम्स, जी हाँ, और अभी तक पैसा जो है वो आया है one thousand seven hundred eighty three crore. अगर बात करता हूँ इसकी ग्रे मार्केट के बारे में, तो इसकी ग्रे मार्केट आप देख सकते हैं 81% के आसपास दोस्तों इसकी ग्रे मार्केट जो है वो चल रही है। मतलब अपने आप में आप देख सकते हैं कि अब जो स्कोप बचा है वो कितने परसेंट का बचा है, 9% का, क्योंकि 90% से ऊपर कोई भी इशू जो है वो लिस्ट नहीं हो सकता है। एसएमई अगर वो बीएसई पे लिस्ट होने वाला है, एनएसई पे कोई लिमिट नहीं है। एनएसई पे चाहे तो 200 गुना भी भर, ऊपर लिस्ट हो सकता है, 300 भी हो सकता है, कोई लिमिट नहीं है। लेकिन जो बीएसई है वहाँ पर लिमिट कितने की है, 90% की। मेरे हिसाब से देखिए बीएसई को ये कैप हटा देनी चाहिए, बिकॉज इस कैप का मतलब क्या है ये मुझे समझ नहीं आता है। बट नो डाउट जैसे मैंने कहा कितने ऊपर ये लिस्ट हो सकता है, 90% तक ही ये लिस्ट हो सकता है और 81% ऑलरेडी इसकी ग्रे मार्केट चल रही है। मतलब ग्रे मार्केट ऑलमोस्ट यहाँ पर 9% ज़्यादा अगर बढ़ भी जाती है, 90% के ऊपर चली जाती है तो उसका कोई मतलब नहीं रहेगा, क्योंकि ग्रे मार्केट देखिए कहीं भी आ सकती है, 100% के पार भी आ सकती है, 110%, 120% हो सकती है, लेकिन उसका कोई मतलब नहीं रहता क्योंकि लिस्टिंग कहाँ पर होगी, ओनली 90% पे ही, राइट। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। आप लोग लगाने वाले हैं क्या इन इशू में, बताइएगा comment सेक्शन में। इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.